अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज Rubina Ansari Kitchen में आपके लिए Chicken Noodles तैयार हो रही हैं। दो टेबलस्पून olive oil के मैंने वॉक में डाल दिए हैं। एक टेबलस्पून लहसुन जो पाँच से छः जवे थे उन्हें मैंने कुचल लिया है, वो डाल रही हूँ। इसे मैं थोड़ा सा सौते करूँगी। दो बड़े साइज़ की प्याज मैंने रफली चॉप की हैं मोटी मोटी, ये भी मैं साथ ही डाल रही हूँ और ये भी सौते होंगी। फ्लेम हाई है, तमाम प्रोसेस हाई फ्लेम पर ही होगा। अब जब ये सौते हो जाती हैं तो फिर इसमें मैं चिकन का कीमा डालूँगी। मैंने चिकन का कीमा मोटा मोटा तैयार कर लिया है, एक cup के बराबर है। अब मैं इसे कलर चेंज होने तक अच्छी तरह से भूनूंगी। दो दरमियाने साइज़ के टमाटर मैंने रफली चॉप कर लिए हैं। कलर चेंज होने के बाद फिर वो इस चिकन में मैं शामिल करूँगी। व्यूवर्स, दो मिनट हो चुके हैं और मैंने टमाटर भी शामिल कर दिए हैं। अब इन टमाटरों के साथ ही मैं एक टीस्पून नमक और एक टीस्पून काली मिर्च का डालूँगी। नमक कम मैं यूँ डाल रही हूँ कि सॉसेस में भी नमक होगा तो कहीं तेज़ ना हो जाए। इसके अलावा एक टीस्पून chilli flex भी मैं डाल रही हूँ, ये एग्जेम्प्टेड है। आप अगर ज़्यादा स्पाइसी नहीं चाहें तो आप इसको स्किप कर दीजिएगा। अब इन तमाम चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। व्यूवर्स, दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब मैं दो टेबलस्पून tomato ketchup और एक tablespoon chilli garlic sauce का डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें वाइट विनेगर वगैरह भी डाल सकते हैं, मैं वो नहीं डाल रही हूँ। ये मिक्स हो रहा है। मिक्स होने के बाद एक छोटी capsicum, ये भी रफली ज़रा मोटे मोटे टुकड़ों में कटी हुई है, ये डाल दी है और इसे भी सौते करूँगी। oregano leaves मैं एक टीस्पून शामिल कर रही हूँ और इन सबको मिक्स करके अब मैं एक बड़ा मग यखनी का डाल रही हूँ। ये chicken stock है जो मैंने चिकन की कुछ हड्डियों का तैयार कर लिया है। मिक्स करके अब मैं इसे ढक के रखूँगी। उबाल आएगा तो हम इसमें नूडल्स डालेंगे। ये देखिए, ये नूडल्स मैंने आधा packet लिया है, इसको हम उबालेंगे नहीं। व्यूवर्स, उबाल आ गया है। अब मैं डायरेक्टली नूडल्स कच्चे इसमें डाल रही हूँ, इसीलिए मैंने स्टॉक ज़्यादा डाला था। अब इसे चम्मच की मदद से प्रेस कर रही हूँ, ये आराम से अंदर चल जाएंगी। मिक्स करके ढकूँगी और ढक के उबाल आने का इंतज़ार करूँगी, फिर हम फ्लेम लो करेंगे। व्यूवर्स, दो मिनट लगे और उबाल आ रहा है। देखिए नूडल्स पक रही हैं। अब मिक्स करके फ्लेम को लो करके रख रही हूँ और फिर हम दस मिनट के बाद चेक करेंगे, इनके गलने का इंतज़ार करते हैं। तो मिलते हैं दस मिनट के बाद।
व्यूअर दस के बजाय मैंने बारह मिनट तक इंतज़ार किया क्योंकि ऊपर से मैं चेक कर रही थी, इसमें थोड़ा सा पानी था। अब देखिए, पानी बिल्कुल खुश्क हो गया है, बहुत अच्छी तरह से तैयार हो गई हैं और सॉफ्ट भी लग रही हैं। फ्लेम ऑफ करके आपके लिए डिश आउट करती हूँ, तो फिर मिलेंगे प्रेजेंटेशन पर। ये देखिए व्यूअर्स, आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी सी Chicken Noodles तैयार हैं। इसे मैंने हरे धनिया से गार्निश कर दिया है। आप चाहें तो स्प्रिंग अनियन का हरा पार्ट इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह हाफिज़।